नमस्कार, Jbt Adhyatma में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। जैसा कि हर किसी को पता है कि दिवाली हिंदुओं का सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण त्योहार है जो जल्द ही आने वाला है। ऐसे में हर भारतवासी को इस त्योहार की एक्साइटमेंट रहती है और लोगों ने तो इस पर्व की तैयारी भी शुरू कर दी है। ऐसी मान्यता है कि रोशनी का पर्व कहा जाने वाला ये त्योहार कार्तिक मास की अमावस्या को मनाया जाता है, जो इस साल 12 नवंबर को पड़ने वाली है। यानी कि दीपों से जुड़ा ये महापर्व इस साल 12 नवंबर को मनाया जाएगा। कहा जाता है कि इस पर्व को अंधकार पर प्रकाश की विजय के रूप में भी मनाया जाता है। आपको बता दें कि हिंदू धर्म में कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि से लेकर कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तक दीपावली या फिर कहें कि दिवाली के पंच महापर्व को मनाए जाने की परंपरा है। कहा जाता है कि इस पर्व को लेकर अलग-अलग धर्मों में अलग-अलग मान्यताएं हैं। कोई इसे शुभ और लाभ के देवता भगवान श्री गणेश और धन की देवी मां लक्ष्मी की पूजा के लिए सबसे ज्यादा फलदायी मानता है, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि जो लोग इस दिन लक्ष्मी पूजा करते हैं उन्हें पूरे साल समृद्धि का आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो वहीं कोई इसे अपने आराध्य के निर्वाण या फिर उसकी वापसी की खुशी में मनाता है। दरअसल रामायण में ये कहा गया है कि भगवान श्री राम जब लंका के राजा रावण का वध कर पत्नी सीता और भाई लक्ष्मण के साथ अयोध्या वापस लौटे तो उस दिन पूरी अयोध्या नगरी दीपों से जगमगा रही थी। भगवान राम के 14 वर्षों के वनवास के बाद अयोध्या आने पर दिवाली मनाई गई थी। कहा जाता है कि उस दिन हर नगर हर गांव में दीपक जलाए गए थे। तब से ही दिवाली का ये पर्व अंधकार पर विजय के पर्व के तौर पर मनाया जाने लगा। आपको बता दें कि जिस दिवाली का इंतजार लोगों को पूरे साल बना रहता है वो एक नहीं बल्कि 5 पर्वों से जुड़ा हुआ त्योहार है, इसीलिए इसको पंच महापर्व भी कहा जाता है। इसमें पहला त्योहार धनतेरस में पड़ता है, जिसमें भगवान धन्वंतरी की पूजा का विधान है। तो वहीं चतुर्दशी तिथि पर छोटी दिवाली मनाई जाती है। आपको बता दें कि इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने नरकासुर राक्षस का वध किया था और इसी प्रकार दीपावली के दिन भगवान श्री गणेश, माता लक्ष्मी, कुबेर देवता, माता काली और मां सरस्वती की पूजा का विधान है। चौथे दिन गोवर्धन पूजा और पांचवें दिन भाई दूज मनाया जाता है। तो इसीलिए दीपावली का त्योहार 5 दिनों तक मनाया जाने वाला त्योहार है। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइए। नमस्कार।